अब बिहार में जल्द आंदोलन होगा। किसान नेता राकेश टिकैत पटना पहुंचे ही क्या दिया बड़ा बयान, इस बयान से क्यों सियासत हुई तेज।
चर्चित किसान नेता राकेश टिकैत पटना पहुंचे और मीडिया से बातचीत की। उनके साथ आरजेडी विधायक और पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह भी मौजूद रहे।
क्या जाति गणना से, जनगणना से जो बिहार का किसान का धान सस्ते रेट में लुटा जा रहा, किसी जाति पे ज्यादा पैसा देता है क्या व्यापारी? वो सबका एक ही रेट मिलेगा। और जब धान बोरी में गल जाता है ना, उसका पता रहता है किसके खेत में पैदा हुआ। हमारा उद्देश्य जाति से नहीं, हमारा उद्देश्य फसलों के रेट से है।
राकेश टिकैत ने कहा कि यहाँ का एग्रीकल्चर सेक्टर पूरी तरह खत्म हो चुका है। बिहार के किसानों को बचाना है तो सबसे पहले बाजार समिति को बहाल करना होगा। हम विकास के विरोधी नहीं हैं, लेकिन किसानों को विनाश करके विकास नहीं हो सकता। इसके लिए आंदोलन करना होगा, नहीं तो किसानों की जमीन बेवजह लूटती जाएगी। अब बिहार में जल्द आंदोलन होगा। वही जातीय गणना के सवाल पर उन्होंने कहा कि हमारा उद्देश्य जाति गणना नहीं है, हमारा उद्देश्य खेतों में काम करने वालों के लिए है। फसलों के लिए उचित दरें प्रदान की जानी चाहिए। क्या कोई व्यापारी किसी जाति विशेष के किसान को अधिक भुगतान करता है? जब फसल पक जाती है तो कोई नहीं बता सकता कि यह किसके खेत में पैदा हुई है। हमारी चिंता जाति से नहीं है, हमें फसलों की रेट की चिंता है। राजधानी पटना में किसान नेता राकेश टिकैत ने मीडिया से बातचीत की। इससे कयास लगाया जा सकता है कि बिहार में किसानों को लेकर आने वाले समय में राकेश टिकैत आंदोलन कर सकते हैं। Bureau report, GSTV.